Hello guys, welcome to Biology Explain. आज एक प्रीमियम इंस्टीट्यूट की बात करेंगे जिसका नाम pgi chandigarh है। pgi chandigarh की फुल फॉर्म है post graduate institute of medical education and research Chandigarh. ये ये इंडिया का एक बेस्ट प्रीमियम इंस्टीट्यूट है। इसमें हर एक बच्चा सपना का एक सपना होता है जाने का, एडमिशन लेने का। तो इसका जिस हिसाब से आ, मैं ये प्रोस्पेक्टर पुराना है, मैं इसी के हिसाब से बताऊंगा क्योंकि मई की लास्ट वीक तक इसके एप्लीकेशन फॉर्म रिलीज होने वाले हैं। और इस वीडियो काफ़ी ध्यान से सुनना क्योंकि मैं इसमें चीज़ें बताऊंगा कि इसमें कौन-कौन से कोर्सेज हैं, उनकी क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है और क्या-क्या है। तो जिस हिसाब से पिछले साल का ऐसे अनुमान माना जाए तो पिछले साल जैसे कोविड की वजह से थोड़ा एग्जामिनेशन पीरियड थोड़ा एक्सटेंड हो गया था, तो इस साल अप्रॉक्सली मई के एंड तक एप्लीकेशन फॉर्म आ जाएंगे। और क्या हुआ कि पिछले साल क्या था, एप्लीकेशन फॉर्म की फीस थी पंद्रह सौ रुपये, शायद इस साल एक्सटेंड हो जाए थोड़ी। और इसमें जो भी रिजर्वेशन है S C, S T, O B C, E W S, इनमें सब ये सब रिजर्वेशन एप्लीकेबल होगा। पेमेंट मोड डायरेक्ट यूपीआई या आपके क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड के थ्रू होगी, इन्होंने दे रखा है। बस प्रोस्पेक्टर यही रहता है, बस थोड़ा सा चेंजेस हो जाते हैं हल्का फुल्का, फिर ना सब कुछ ये रहता है। जैसे इस यहाँ पर है कोर्सेज हैं, मेडिकल कोर्सेज कौन कौन से हैं, medical laboratory science B M L T जिसे बोलते हैं, BSc medical medical radiology and image technology ये है, जिसमें एज लिमिट आपकी सत्रह साल से कम नहीं होनी चाहिए और पच्चीस साल से आपका ज़्यादा नहीं होना चाहिए। रेडियोथेरेपी एक अच्छी कोर्स है, ये दो कोर्स बहुत प्रीमियम कोर्स है। बीएससी ऑपरेशन थिएटर टेक्नोलॉजी चार साल का है, जिसकी एज लिमिट तीस साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए और सत्रह साल से कम नहीं होनी चाहिए। Perfusion techno perfusion perfusionist medical medical technology तीन साल का है, इसकी सत्रह साल से एज कम नहीं होनी चाहिए और पच्चीस साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। Bachelor of audiology and speech language pathology ये चार साल का कोर्स है, जिसकी एज लिमिट पच्चीस साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए और सत्रह साल से कम नहीं होनी चाहिए। ऐसी है डायलिसिस थेरेपी टेक्नोलॉजी है, ऑप्टोमेट्री है, फिजियोथेरेपी है, ये सब दे रखी है इनकी, मतलब वो दे रखी है कितने कितने साल के हैं। विजुअल ऑडियो विजुअल क्रिएशन है, इसकी एज लिमिट तीस साल से यानी। बैचलर ऑफ पब्लिक हेल्थ ये कोर्स बहुत अच्छा कोर्स है, ये चार साल का है, इसकी भी एज लिमिट पच्चीस साल से ज़्यादा होनी नहीं चाहिए और सत्रह साल से कम नहीं होनी चाहिए। यही है इसका क्राइटेरिया। और मैं इसमें थोड़ा बता देता हूँ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया इन सब का अलग अलग कैसा है, क्या क्या प्रोसेस है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जैसे आप देख सकते हैं लेबोरेटरी साइंस का इन्होंने बोला है पीसी बी वाले स्टूडेंट इसमें अप्लाई कर सकते हैं।
और क्या है ten plus two with medical laboratory technology, ten plus two में जिसके पास ये सब्जेक्ट है बायोलॉजी के अलावा तो वो भी अप्लाई कर सकते हैं। जिसने डिप्लोमा किया है तीन साल का वो भी अप्लाई कर सकते हैं बैचलर मेडिकल लेबोरेटरी साइंस में। स्पॉन्सर कैंडिडेट्स के लिए ये है जो स्पॉन्सर्ड होते हैं, मतलब अभी तो आप ट्वेल्थ करके निपटे होगे तो आप पीसीबी है तो आप एलिजिबल हैं, समझ गए। या दूसरा है कि medical radiology and image technology, इसमें क्या है कि आपके पास फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी पीसीबी और equivalent examination of Indian university and duly constituted board and pass marks in physics chemistry PCB वाले एलिजिबल हैं इन सारे कोर्सेज में जितने मैं बताया आपको। या आप डिप्लोमा वाले जिनका दो साल और, और उसके साथ छः महीने की इंटर्नशिप होनी एलिजिबल है, जो इसमें कोर्स में अप्लाई कर सकते हैं BSc radiology and image technology में। और इसके लिए पीसीबी है, रेडियोलॉजी के लिए भी पीसीबी है, क्योंकि मैं भी खुद यही कोर्स करा हुआ हूँ तो मुझे मालूम है इसके बारे में, क्योंकि मैं बच्चों को पढ़ाता भी हूँ और मुझे पता भी है कि कैसे सिलेक्शन निकाला जाता है। दे सकते हैं एलिजिबल करिए पीसीबी। इंग्लिश तो मैंडेटरी होता ही है, क्योंकि जो एडमिशन के लिए क्राइटेरिया होता है इंग्लिश तो मेन है ही, क्योंकि पेपर ही इंग्लिश में आएगा। क्योंकि जब आप एक मेडिकल फील्ड में घुसते हैं तो इंग्लिश तो एक कंपलसरी सब्जेक्ट हो जाता है, क्योंकि हर एक स्टडी आपको इंग्लिश में ही करनी पड़ेगी। ये क्राइटेरिया ऑफ स्पॉन्सर्ड कैंडिडेट का, इससे हमारा इतना मतलब नहीं है। हम क्योंकि हम ट्वेल्थ के वाले स्टूडेंटों के लिए PCB is mandatory, PCB radiology वालों के लिए, और डिप्लोमा वालों के जिन्होंने डिप्लोमा किया है उनके लिए दो साल और छह महीने की इंटर्नशिप। अब बीएससी रेडियोथेरेपी उनके लिए भी पीसीबी। और क्या होता है जिन्होंने डिप्लोमा किया है ट्वेल्थ के बाद वो भी एलिजिबल है। इन्होंने बोला है physics chemistry biology and math are the eligible to twelfth standard, मतलब कि इसमें जिसके पास मैथ भी है, the candidate study abroad had passed the equivalent examination Indian Institute guideline that determine the passing subject PC, B and M are the twelfth standard level. मतलब इसमें मैथ वाले भी अप्लाई कर सकते हैं इस वाले को मेनली, पर ये अब्रॉड के लिए है, इंडियन स्टूडेंट सिस्टम नहीं है तो, लेकिन मेनली क्या है पीसी वाले, पीसीबी वाले स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं इसको। ऑपरेशन थिएटर टेक्नोलॉजी, इसके लिए क्या है क्राइटेरिया, इसमें फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी या मैथ, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी हो या फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ हो, इन दोनों में से कोई भी हो आप एलिजिबल हैं ऑपरेशन थिएटर टेक्नोलॉजी के लिए।
और या आपके पास मिनिमम फिफ्टी फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने ज़रूरी हैं फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी या फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ के लिए। यही क्राइटेरिया है, ये स्पॉन्सर्ड कैंडिडेट्स के लिए, इसका हमें मतलब नहीं है, ये इसमें क्या डिप्लोमा वाले स्टूडेंट जो ट्वेल्थ के बाद डिप्लोमा किया है, जिसमें ऑपरेशन थिएटर टेक्नोलॉजी में उसके मिनिमम फिफ्टी फाइव फिफ्टी मार्क्स होने चाहिए, वो भी अप्लाई कर सकते हैं इसमें ऑपरेशन थिएटर टेक्नोलॉजी के लिए। इसके बाद है परफ्यूजनिस्ट, इसका क्या है, इसमें फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी या, या और इंग्लिश होनी चाहिए ट्वेल्थ में। इंग्लिश तो मैंडेटरी है ही क्योंकि इंग्लिश में एग्जाम आता है मेनली। इसमें क्या है कि इसमें क्या हो, स्पॉन्सर्ड कैंडिडेट जो टेंथ के टेन प्लस टू के बाद जो फाइव ईयर एक्सपीरियंस करते हैं हॉस्पिटल में, ऑब्टेन करते हैं, मेडिकल टेक्नोलॉजी ये करते हैं या ओटी करते हैं या ओटी एनेस्थीसिया बीएससी नर्सिंग वाले होते हैं, वो स्पॉन्सर्ड कैंडिडेट से हमें कोई लेना देना नहीं है। इसमें है हमारा फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी हमारा मैंडेटरी है परफ्यूजनिस्ट के लिए। इसके बाद क्या है, मॉर्चरी के लिए, बीएससी मॉर्चरी के लिए फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी और इंग्लिश और जनरल नॉलेज अवेयरनेस, मतलब मिनिमम क्या है फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी होना मैंडेटरी है आपके लिए मॉर्चरी के लिए। Bachelor of audiology and speech language pathology, ये कोर्स बहुत अच्छा कोर्स है, इसकी डिमांड बहुत रहती है। और इसका मिनिमम क्या है क्राइटेरिया है, या आपके पास फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी हो या फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ हो। क्या है इसमें, इसने बोला है fifty percent marks in twelfth में पचास परसेंट मार्क्स होने चाहिए। इसने बोला था study of physics physics chemistry one subject या बायोलॉजी हो, फिजिक्स केमिस्ट्री तो हो ही हो आपके साथ, या बायोलॉजी हो या मैथमेटिक्स हो या कंप्यूटर साइंस हो या स्टैटिक्स हो इलेक्ट्रॉनिक्स हो या फिजियोलॉजी हो, ये में इसमें होने चाहिए। बायोलॉजी हो मतलब फिजिक्स केमिस्ट्री तो मैंडेटरी है, मैथ वाले भी डाल सकता है, ये इसके पास मैथ नहीं कंप्यूटर साइंस है स्टैटिक्स है, वो भी अप्लाई कर सकता है audiology and speech language pathology में। इसके बाद है BSc medical technology dialysis therapy, इसके लिए 55 50 मार्क्स एग्रीगेट होनी चाहिए आपके प्लस टू में, जो कि फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ या बायोलॉजी, पीसीएम हो या पीसीबी हो, उसके 50% मार्क्स होने मिला के होने चाहिए। पीसीबी या पीसीएम के लिए आपको डायलिसिस के लिए या डायलिसिस के लिए पीसीएम या पीसीबी के दोनों तीनों को मिला के आपके 50% एग्रीगेट होना चाहिए। ऑप्टोमेट्री के लिए आपके लिए क्या है, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी या फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ, इसके लिए 60% मार्क्स होना आपके लिए कंपलसरी है, पीसीएम में या पीसीबी में, समझ गए। या आपके पास ट्वेल्थ ट्वेल्थ के बाद आपने डिप्लोमा किया है, आप उसके लिए भी एलिजिबल हो। क्या मिनिमम मार्क्स आपको अगर ट्वेल्थ में भी आपको सिक्सटी परसेंट मार्क्स होने कंपलसरी है, या फिजिक्स मैथ हो, पीसीबी हो या पीसीएम हो, समझ गए। ये अब्रॉड स्टूडेंट्स के लिए।
मेनली आपके पास क्या होना चाहिए कि पीसीबी या पीसीएम होना कंपलसरी है आपके लिए ऑप्टोमेट्री है। और फिजियोथेरेपी के लिए क्या है, इन्होंने बोला है पीसीबी आपके लिए पीसीबी होना, आप पीसीबीएम हो तो भी आप एलिजिबल हो, पीसीबी होना तो कंपलसरी है ही, इसने उन्होंने साफ बोला है। Physics chemistry biology and mathematics, फिर इन्होंने स्लैश करके क्या बोला, physics chemistry biology is mandatory requirement. Candidate abroad is a pass the equivalent passing can determine the Indian Association guidelines determine the eligibility must be pass the syllabus physics, chemistry, biology, English. हाँ बात वही है, इन्होंने ये कहा है। इन्होंने मेनली क्या है, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी होना आपके लिए मैंडेटरी है, आपके लिए फिजियोथेरेपी के लिए मैंडेटरी है, आप समझ रहे हो। एडिशनल मैथ हो उससे कोई फर्क नहीं है, मिनिमम पीसीबी होना कंपलसरी है। इसके बाद क्या है, बैचलर इन पब्लिक हेल्थ। आपके पास कोई भी टेंथ प्लस इक्विवेलेंट डिग्री है आप डाल सकते हैं, मैथ की है या बायोलॉजी है, कोई भी हो आपके पास टेंथ प्लस टू की बैचलर इन पब्लिक हेल्थ में आप डाल सकते हैं। या आपके पास क्या हो, पास है नर्सिंग डिप्लोमा हो, मेल हो फीमेल हो, इससे कोई फर्क नहीं, आपके पास टेन प्लस टू की डिग्री हो, आप बैचलर इन पब्लिक हेल्थ में डाल सकते हैं। Medical animation and audio visual creation, आपके पास टेन प्लस टू की मार्कशीट होनी चाहिए, आप एलिजिबल है, डाल सकते हैं। ऐसा कुछ नहीं है कि इसने ये बोला है क्योंकि इतना परसेंट क्राइटेरिया है आप जब ही डाल सकते हैं बैचलर इन पब्लिक हेल्थ में या एनिमेशन में, ऑडियो, ऑडियो विजुअल क्रिएशन में, ऐसा कोई इन्होंने बोला नहीं है, समझे। इसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि इससे स्पॉन्सर्ड कैंडिडेट से आपका मतलब नहीं, स्पॉन्सर्ड कैंडिडेट वो होते हैं जहाँ कोई का, कहीं काम कर रहे हो, उसके बाद आपको ऐसा काम करते करते आपको किसी यूनिवर्सिटी में एक लेटर के थ्रू जाते हैं कि भाई ये स्टूडेंट हमारा है कि इन्होंने यहाँ इतने दिन ट्रेनिंग है, वो जो इंटर्नशिप करे हुए हैं, मतलब इंटर्नशिप जिन्होंने जॉब की हुई है वो स्पॉन्सर्ड कैंडिडेट होते हैं, इनसे हमारा कोई मतलब नहीं है। इससे आगे बढ़ते हैं। अब मैं इन सब की ये बताता हूँ कि इनमें सीट कित कितनी है, क्या है ये सीट क्राइटेरिया है पूरा है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, देख लेना आपको तसल्ली के लिए। इसमें medical laboratory science and only medical students, इसमें क्या अठारह सीट है, नौ जनरल की, पाँच ओबीसी की, तीन एससी की और एक एसटी, एक पीडब्ल्यूडी, जो फिजिकल डिसेबल होते हैं स्टूडेंट वो उनके लिए। स्पॉन्सर्ड कैंडिडेट, इनसे हमारा कोई मतलब नहीं है, sponsored candidate. Radiology image technology के लिए चार साल का कोर्स है, बारह सीट है, इसमें जनरल की चार हैं, ओबीसी की दो हैं, एक है, एसटी की, पीडब्ल्यूडी की एक है। रेडियोथेरेपी की आठ सीट है, साढ़े तीन साल का कोर्स है, जिसमें जनरल की चार हैं, ओबीसी की दो हैं, एससी की एक है, एक है, ये से। ऑपरेशन थिएटर की चार साल की है, दो साल का एक, एक सीट है, दो, दो सीट है total, total seat operation theatre की दो हैं, जिसमें जनरल की एक है, एक एसटी की है।
और स्पॉन्सर्ड तीन है। इसका बीएससी इन परफ्यूनिस्ट इसके तीन साल का कोर्स है जिसमें तीन सीट हैं। आप देख सकते हैं इसमें जनरल की कितनी है, ओबीसी की कितनी है। बैचलर इन मॉर्चुरी वाले में तीन साल का कोर्स है, इसमें छः सीटें हैं और ये सब है। ऑडियोलॉजी का चार साल का कोर्स है, इसमें आठ सीटें हैं, जिसमें चार जनरल की है, दो ओबीसी की, एक एससी की, एक एसटी की है। एक क्या है, डायलिसिस वाले में चार साल का कोर्स है, जिसमें चार सीट हैं, चार दो जनरल की है, एक ओबीसी की, एक एसटी की है। ऑप्टोमेट्री में चार चार का साल का कोर्स है, जिसमें दस सीट है, दस पाँच जनरल की, तीन ओबीसी की, एक एससी की है और एक एसटी की है। फिजिकल थेरेपी में इसमें साढ़े चार साल का कोर्स है, जिसमें पंद्रह सीट है, नौ जनरल की है, तीन ओबीसी की है, दो एसटी की है। ये ये पब्लिक हेल्थ में पंद्रह सीटें हैं पूरी। बैचलर एनिमेशन वाले में तीन साल का कोर्स है, जिसमें दस सीट है, पाँच जनरल की हैं, तीन ओबीसी की हैं। इसमें देख सकते हैं, इसमें रिजर्वेशन क्राइटेरिया जो भी है, सेंट्रल रिजर्वेशन क्राइटेरिया चलता है, नहीं not a state government, इसमें चलता है सेंट्रल सेंट्रल क्राइटेरिया, जो भी एस सी एस टी। अगर ये भी रहता है कि कुछ लोग ओबीसी स्टेट के हिसाब से ओबीसी होते हैं, लेकिन सेंट्रल के हिसाब से ओबीसी नहीं होते, क्योंकि यहाँ पर सेंट्रलाइज चलता है, क्योंकि ये सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, एक प्रीमियम यूनिवर्सिटी है, तो इसमें सेंट्रलाइज वो चलता है। आप देख सकते हैं S C S T OBC का क्या क्राइटेरिया, आप इस जो भी है पीडब्ल्यूडी की सीट जो भी रहती है वो मैंने आपको बताई कि ऊपर कैसे पीडब्ल्यू की सीट है, ओबीसी की कितनी सीट है, एससी की कितनी है, एसटी की कितनी सीटें हैं, ये सब है। और इसके एप्लीकेशन फॉर्म जल्दी ही निकलने वाले हैं। और, और ये देखते हैं टाइप पेपर किस टाइप का रहता है। जिन्होंने टेन प्लस टू अभी किया है उनके लिए क्राइटेरिया है क्या है कि उनके पास क्या होना चाहिए, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी या मैथ। मैथ मैंने बताया किन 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 कोर्सों के लिए मैथ भी एलिजिबल है, मैंने बता दिया आपको। उनके जब आपके पीसीबी या पीसीएम होगा तो आप से क्वेश्चन कितने, फिजिक्स के, केमिस्ट्री के 25, फिजिक्स के 25, बायोलॉजी के, बायोलॉजी या मैथ के 25 और इंग्लिश के 15 और जनरल नॉलेज या करंट अफेयर के 10 क्वेश्चन आएँगे आपके लिए, जो जो विदाउट डिप्लोमा है, जिन्होंने टेन प्लस टू इस साल की है या टेन टेन प्लस टू के बाद कुछ किया नहीं है, मतलब जैसे डिप्लोमा कोर्स ही नहीं किया है उससे रिलेटेड सब्जेक्ट से, उनके लिए ये है। और उनके लिए जिन्होंने डिप्लोमा कोर्स किया है उनके लिए ये है, उनके लिए बिल्कुल सिलेबस अलग है, anatomy, physiology, biology, chemistry, lab technology, technique, English, general knowledge, ये उनके लिए है। और रेडियो, जिन्होंने रेडियोलॉजी किया है डिप्लोमा उनके लिए ये है।
anatomy of physiology and general physics and radiation physics, x-ray technique, general knowledge और इंग्लिश, उनके लिए ये अलग है। मेनली हमारा फोकस है इस पे, क्योंकि टेन प्लस टू के बच्चों के लिए ये सब अलग है। और ये नीचे क्या है, ये सब इससे नीचे जो दे रखा है स्पॉन्सर्ड कैंडिडेट्स के लिए। स्पॉन्सर्ड, स्पॉन्सर्ड कैंडिडेट से हमारे से कोई मतलब नहीं है, देख सकते हैं। ये पिछले साल का आप देख सकते हैं कि अब एप्लीकेशन फॉर्म जल्दी ही रिलीज होने वाला है। जैसे आप देख सकते हैं कि एग्जाम सेंटर कहाँ रह-, कहाँ कहाँ रह सकते हैं। चंडीगढ़ रह सकता है, अम्बाला रह सकता है, दिल्ली रह सकता है, भटिंडा रह सकता है, अमृतसर रह सकता है, कांगड़ा रह सकता है, शिमला रह सकता है, देहरादून रह सकता है। अब लैंग्वेज आपकी क्या होगी, जो पेपर जिस टाइप का होगा वो इंग्लिश लैंग्वेज में होगा और ओएमआर बेस्ड पेपर होगा, समझे, ठीक है। और इससे रिगार्डिंग pgi chandigarh से रिगार्डिंग आपको कोई भी क्वेरी हो, pgi chandigarh से रिगार्डिंग आपको कोई भी क्वेरी हो, आप मुझसे कंसर्न कर सकते हैं। मैं पढ़ाता भी हूँ, क्योंकि मैं भी इन कोर्स से काफ़ी क्रैक करके निकला हूँ, मैंने भी कोर्स कंप्लीट किए हैं ये, मैं भी एक मेडिकल स्टूडेंट ही हूँ। तो मैं आपको बता सकता हूँ कि कैसे बेस्ट वे से आप एग्ज़ाम को क्रैक कर सकते हैं। और इससे रिगार्डिंग आपको कोई भी क्वेरी हो कि सर कि कौन सा कोर्स बेस्ट रहेगा, क्या है, किसमें किसी कट ऑफ कितनी आती है, क्या है, हम कौन सी बुक पढ़ें, क्या है, उससे रिलेटेड आपको कोई भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। मैं जब कोर्स लॉन्च करूँगा तो मैं आपको एक एक चीज़ बताऊँगा कि क्या क्या आपको पढ़ना चाहिए, क्या क्या क्वेश्चन आते हैं, मैं आपको हर एक चीज़ कराऊँगा, प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन से लेकर हर एक चीज़ कराऊँगा, जिससे आपका फोकस बना रहे, जिससे आपका एडमिशन हो। और इसमें pgi chandigarh में पढ़ने में आपको world class world class institute है आपको। इंडिया में एम्स और pgi chandigarh एक बेस्ट इंस्टीट्यूट है, इसमें हर एक बच्चा चाहता है कि हम पढ़ें इसमें, ठीक है। और भी कोई क्वेरी हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, मैं अपना TELEGRAM LINK सेंड कर दूंगा डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। Thank you.